फ्रेंड्स, पाँच दिन में एक ही तरह का लंच बना के तैयार करती हूँ जो सभी को घर में पसंद आता और ख़ासकर हस्बैंड का ये खाना जो बना रही हूँ आज उनका फेवरेट है। तो सबसे पहले मैं यहाँ दाल लूँगी, अरहर दाल यानी कि तुअर दाल। इसको आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कम ज़्यादा। इसमें थोड़ा सा चना दाल और थोड़ा सा मूंग दाल लेंगे। दाल अपने अकॉर्डिंग गाढ़ा पतला जैसा रखना चाहते हैं उतना दाल ले लीजिए। उसको अच्छे से धो लीजिए और कुकर में डाल देना है। यहाँ पे कुकर में डालने के बाद एक टमाटर, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, पर टमाटर डालने से जो हमारा जो दाल है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। और मैं ये सिंपल सा दाल तैयार करूँगी जो कि हम रोज़ बनाते हैं। उसके बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चार कप पानी, यानी कि एक कप के करीब दाल था तो चार कप पानी। उसमें हल्दी और नमक और हींग डालेंगे और थोड़ा सा तेल डालेंगे आधा टेबल स्पून, ताकि जो हमारा दाल है कुकर से ऊपर ना आए, यानी कि बाहर ना आए। पहले हमें दाल को हाई फ्लेम पे एक सीटी लेना है, फिर मीडियम फ्लेम पे तीन से चार सीटी लेके गैस को बंद कर देना है। इधर मेरे पास बैगन पड़ा था तो मैंने बैगन को अच्छे से धो के बीच से चीरा लगा लिया था और देख लिया कि कीड़े हैं कि नहीं। फिर दो मैं उसे पका ले रही हूँ। जब भी बैगन का भरता बनाती हूँ तो मेरे हस्बैंड इतने खुश होते हैं कि मुझे ला के गिफ्ट कर देते हैं। वो क्या, तो बैगन ही गिफ्ट कर देते हैं मुझे कि दोबारा से बनाना। इधर मैं आलू गोभी की सूखी सी सब्जी बना रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है यह सब्जी। फ्रेंड्स, सब्जियों में मैं हमेशा चेंज कर देती हूँ। जब लंच बनाती हूँ तो कभी कोई सब्जी और हो घर में तो वो यूज करती हूँ, या आलू गोभी बना देती हूँ। जो इस घर में सब्जी हो उसको मैं चेंज करती हूँ, बाकी सारा खाना लमसम यही बनता है। उसको अच्छे से धोने के बाद यहाँ एक टेबल स्पून तेल डाला है, उसमें एक सूखी मिर्च, तेज़पत्ता और आधा टेबल स्पून मैंने जीरा डाला है। सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेना है। उसके बाद आलू गोभी को डाल देना है और उसके बाद मीडियम फ्लेम गैस का कर देना है। मीडियम के बाद हमें इसको गोभी आलू को अच्छे से भूनना है। तो ये जब तक भून रहा है तो हम दूसरी चीज़ें कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक जार लिया है, उसमें तीन से चार लहसुन, लहसुन पूरी तरह से ऑप्शनल है, और यहाँ एक टमाटर, ये मैं सब्जी के लिए मसाला तैयार कर रही हूँ। उसके बाद जो हरा धनिया होता है उसके पीछे का जो जड़ होता है वो लिया है। आलू गोभी इधर टेन परसेंट भून चुका है तो इसके अंदर हम नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, बाद में हमें नहीं डालना है, जो डालना है नमक इसी समय डाल के अच्छे से मिक्स करके ढक के पकाना है। ये सेवेंटी परसेंट कुक करना है आलू गोभी को। इधर हमने जो जार लिया है उसमें थोड़ा सा धनिया डालेंगे, यानी कि एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, हल्दी powder one four tablespoon, red chilli powder आधा टेबल स्पून और गरम मसाला। उसके बाद इसको हम अच्छे से पीस लेंगे, इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। यहाँ पे मैंने अच्छे से पेस्ट तैयार कर लिया है सब्जी के लिए।
तो यहाँ पे इधर आप सब्जी को चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए सेवेंटी परसेंट हमारा सब्जी कुक हो चुका है। तो जो हमने मसाले पीसे थे उसको इसके अंदर डाल के इसको मिक्स करना है। तो यहाँ पे आलू गोभी को हमें मसाला डालने के बाद ज़रूर भूनना होता है ताकि अंदर तक इसका मसाला चला जाए। आलू गोभी जब तक भून रहा है तो हम यहाँ दाल को चेक कर लेते हैं। दाल बहुत अच्छे से पक चुकी है। देखिए मैं ऐसा दाल रखती हूँ, आप इससे पतला भी रख सकते हैं, हमें गाढ़ा पसंद है तो यहाँ पे मैं एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। यहाँ पे हमारा दाल तो बन गया है पर अभी दाल हमारा अधूरा है। इधर हमने आलू गोभी जो भून रहा था उसके अंदर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, तीन चार स्पून टेबल स्पून, ताकि जो हमारा आलू गोभी अच्छे से पक जाए, क्योंकि यहाँ पे मैं ज़्यादा पानी का यूज नहीं कर रही हूँ, यहाँ सूखी बना रही हूँ। जब तक यहाँ पे हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं तो मैं यहाँ पे हरी मिर्ची को इस तरह से सेक ले रही हूँ, आप तवे पे भी सेक सकते हैं। और उसी के अंदर हम डालेंगे दो से तीन लहसुन। मेरे पास मूली पड़ा हुआ था तो यहाँ पे मूली ज़रूर डालूंगी, मूली नहीं हो तो बिना मूली का भी ये चटनी बनके तैयार हो सकता है। और हरा धनिया, घर में हरा धनिया और चटनी न बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। और यहाँ जाएगा थोड़ा सा मसाला अचार का, आप इसकी जगह नींबू का भी यूज कर सकते हैं या टमाटर का भी, और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद अच्छे से हमें चटनी को पीस लेना है। आप देख सकते हैं कलर चटनी का बहुत अच्छा आया है फ्रेंड्स। इसके अंदर अब हम डालेंगे एक सीक्रेट, चटनी को ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा कच्चा सरसों तेल डालेंगे ना फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये हमारे यहाँ ऐसे ही चटनी बनके तैयार होता है। अब यहाँ पे aloo gobhi ki sabji को भी चेक कर लेते हैं। आपको कलर देख के लग रहा होगा, और मैंने एक दबा के देखा है, आलू बहुत अच्छे से पक गया था तो मैंने गैस को बंद कर दिया। और यहाँ हरा धनिया डालेंगे। आलू गोभी की सूखी सब्जी हो और उसमें हरा धनिया ना जाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो हरा धनिया डाल दिया है मैंने और अच्छे से मिक्स कर लिया। अब ये ढक देते हैं। हमारा aloo gobhi ki sabji, चटनी और दाल तो तैयार हो गया है। और जिस कुकर में मैंने दाल को बनाया था उसी में मैंने चावल को डाल दिया है। और जितना हमारा चावल है उसका डबल हम पानी डालेंगे और थोड़ा सा घी डालेंगे, आधा टेबल स्पून। मीडियम फ्लेम पे तीन से चार सीटी लेंगे, हमारा सिंपल सा चावल बनके तैयार हो जाएगा। इधर मेरी छोटी बेटी आ चुकी है।
अरे आ गई। ओ कितना फिनिश किया? और ग्रेप्स वाला? ओ वेरी गुड।
पौने एक बज रहा है, मेरी छोटी बेटी आ चुकी है और बड़ी बेटी थोड़ा लेट आती है, जब तक खाना तैयार होगा तो वो भी आ जाए। फ्रेंड, जब छोटे बच्चे स्कूल से आते हैं तो उनको कितना प्यार करने का मन करता है, आप भी ऐसा करती हैं क्या? तो चलिए, यहाँ पे बैगन भी हमारा अच्छे से पक चुका था, तो मैंने यहाँ पे क्या किया था, ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। और उसके बाद हमें इसे धो के और इस तरह से छील लेना है। छीलने के बाद भी हमें इसे अच्छे से धोना है ताकि इसके ऊपर जो काला लगा रहे वो सारा साफ़ हो जाए। उसके बाद मैं सिंपल सा भरता तैयार करूँगी, इसके अंदर कुछ भी हमें ऐड नहीं करना है, बस इसमें हरी मिर्ची, बारीक बारीक काट के डाल देना है और उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा हरा धनिया जाएगा। मोस्ट इम्पोर्टेंट है हरा धनिया, तो मैंने यहाँ पे हरा धनिया डाला है, नमक डाला है और यहाँ कच्चा सरसों तेल। बस इससे ज़्यादा यहाँ कुछ भी नहीं डालना है। बहुत लोग इसके अंदर टमाटर, आलू डालते हैं, पर मेरे हस्बैंड नहीं पसंद करते हैं। ऐसा ही बस इनको बना के दे दो, वो बहुत अच्छे से खाना खा लेते हैं। चलिए बैंगन का भरता बनके तैयार हो गया है, तो इसको एक छोटे से बर्तन में ट्रांसफ़र कर देते हैं और इसको हम धोने के लिए रख देते हैं। इधर हम दाल का तड़का लगा लेते हैं। तो मैं थोड़ा सा सरसों तेल ले रही हूँ, आप घी भी ले सकती हैं। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो मैं लहसुन से तड़का लगाऊंगी। तो यहाँ पे तीन से चार मैंने लहसुन को बारीक डाल दिया है काट के, और उसके बाद एक सूखी खड़ी मिर्च और आधा टेबल स्पून जीरा और टू पिंच के करीब मैंने हींग डाला है। और उसके बाद हम दाल में डाल देंगे और ढक देंगे, बाद में मिलाएंगे ताकि इसकी खुशबू उसी के अंदर रह जाए। और उसके बाद हरा धनिया, हमारा सिंपल सा दाल बनके तैयार हो गया है फ्रेंड। इतना सारा खाना बनाने के बाद इसमें एक चीज़ की कमी लग रही है, वो है पापड़। पापड़ के बिना तो खाना अधूरा है। तो मैं यहाँ पे मूंग दाल पापड़ ले रही हूँ, उसको सेक ले रही हूँ। बहुत बार तल भी लेती हूँ, पर नहीं, सिंपल सा अच्छा है, सिंपल सा खाना तो सिंपल सा पापड़। हम लोग रोज़ाना लंच में यही बनाते हैं, बस हमारी सब्जियाँ चेंज होती है। और आप लोग क्या-क्या लंच में बनाते हैं ज़रूर बताइएगा, और कहाँ-कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, एक ये सिंपल सा थाली है, इसे हम रोज़ खाइए बना के, बहुत ही हेल्दी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और सभी को फ्रेंड्स पसंद आएगा। ये एक तरह से Bihari thali है, हमारे वहाँ ऐसे ही बनाया जाता है दोपहर के खाने में, बस सब्जी चेंज होती है, बाकी सारा यही खाना रहता है। फ्रेंड्स, आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय।